दोस्तों, Taarak Mehta की स्टोरीज में हमें अक्सर देखने को मिलता है कि कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है और उसे सारे मिलकर सुलझा रहे होते हैं, उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल रहे होते हैं। लेकिन दोस्तों, इस स्टोरी में क्या हुआ कि अभी तक प्रॉब्लम ही नहीं पता चली कि प्रॉब्लम क्या है, किस वजह से पोपटलाल को पुलिस ढूंढ रही है। आखिर पोपटलाल ने ऐसा क्या जुर्म कर दिया है जो कि वो पोपटलाल छिपता फिर रहा है और पुलिस भी उसे ढूंढे जा रही है। ना तो यहाँ पर चालू पांडे ने कुछ रिवील किया है, ना ही पोपटलाल ने। लेकिन चलो एक अच्छी बात हुई कि यहाँ पर Taarak Mehta ने खुद बोल दिया है कि नेक्स्ट एपिसोड में आपको पक्का पता चल जाएगा कि आखिर पोपटलाल भाग क्यों रहा था चालू पांडे से। तो गाइज यहाँ पर हम देख सकते हैं कि पूरी गोकुलधाम सोसाइटी में चालू पांडे जो है वो सर्च करते हैं पोपटलाल को, लेकिन दोस्तों कहीं भी पोपटलाल नहीं मिलता। ऐसे में दोस्तों नेक्स्ट एपिसोड में पक्का यहाँ पर पोपटलाल मिल जाएगा और हमें सारी की सारी बात पता चल जाएगी कि पोपटलाल किस वजह से भाग रहा था। और मुझे ऐसा लगता है कि जो प्रॉब्लम पता चलेगी वहीं पर ही इसका सॉल्यूशन निकल जाएगा। तभी दोस्तों प्रॉब्लम को बताने में ही इतना टाइम लगाया जा रहा है। बाकी दोस्तों मुझे तो ऐसा ही लगता है, आपको क्या लगता है इसके बारे में कमेंट में जरूर बताना और वीडियो पसंद आई हो लाइक जरूर कर देना और हाँ ये चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो क्योंकि यहाँ पर Taarak Mehta से जुड़ी सभी अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी।